Hello guys, welcome to my channel let's study. बच्चों, आज के इस वीडियो में हम कक्षा दो पाठ्य पुस्तिका रिमझिम का पाठ नौ बुलबुल की हिंदी व्याख्या और प्रश्न अभ्यास करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हम आज की वीडियो। बुलबुल, क्या तुमने कभी बुलबुल देखी है? बुलबुल को पहचानने का एक सरल तरीका है। यदि तुम्हें कोई चिड़िया तेज आवाज में बोलती हुई मिले तो उसकी पूंछ को देखो। यदि पूंछ के नीचे वाली जगह लाल हो तो समझो वह चिड़िया बुलबुल है। जब वह उड़े तो पूंछ का सिरा भी ध्यान से देखना। बुलबुल के पीछ पूंछ के सिरे का रंग सफेद होता है, बाकी शरीर भूरा और सिर का रंग लाल होता है। बच्चों, यहाँ सबसे पहला जो आपका पार्ट है वो शुरू होता है एक प्रश्न से कि क्या तुमने कभी बुलबुल देखी है? तो बच्चों, आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, क्या आप लोगों ने बुलबुल कभी देखी है? फिर आपको बताया गया है कि बहुत सारी चिड़िया होती है, है ना? बच्चों, आपने देखी होगी अलग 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 तरीके की काफ़ी सारी चिड़िया देखी होगी। तो उन सारी चिड़िया में से बुलबुल कौन सी है वो कैसे पहचानना है आपको इस पार्ट में बताया गया है कि बुलबुल हमेशा बहुत तेज आवाज में बोलती है, ठीक है, और उसके जो पूंछ है वो लाल रंग की होती है और पूंछ का सिरा सफेद और बाकी पूरा शरीर उसका भूरा होता है और सर का जो रंग है वो काला होता है। बुलबुल कैसी आवाज में बात करती है? काफी ज्यादा ऊंची आवाज में। बुलबुल को हम लोगों से कोई डर नहीं लगता और बुलबुल इंसानों से बिल्कुल भी नहीं डरती। तुम्हें शायद एक बुलबुल ऐसी भी मिले जिसके सर पर काले रंग की कगली हो, उसे सिपाही बुलबुल कहते हैं। तो बच्चों, अगर आपको कोई चिड़िया ऐसी दिखती है जिसका पूंछ लाल है और पूंछ का सिरा सफ़ेद है, शरीर भूला भूरा है और रंग जो सर है उसका काला है, लेकिन अगर सर पे एक ताज भी मिल रहा है आपको, तो कंफ्यूज नहीं होना है आपको, वो भी बुलबुल है और उस बुलबुल का नाम होता है सिपाही बुलबुल, ठीक है। बुलबुल पीपल या बरगद पर, बरगद के पेड़ पर कीड़े ढूंढती खाती है। वह हमारी तरह सब्जी और फल भी खाती है। अमरूद के बगीचे या मटर के खेत पर बुलबुल काफी जोर से हमला करती है। तो बच्चों, यहाँ क्या बताया गया है कि बुलबुल को क्या-क्या खाना पसंद है, क्योंकि चिड़िया है तो जाहिर सी बात है कीड़े मकोड़े तो खाएगी ही खाएगी, लेकिन वो कीड़े मकोड़े कहाँ, कौन से पेड़ पे जाके खाती है? या तो पीपल के या तो बरगद, बरगद के, ठीक है। और वो हम लोगों के इंसानों की तरह वो सब्जी भी खाती है और फल भी खाती है।
और जो बुलबुल है उसको सबसे ज़्यादा पसंद आता है बच्चों अमरूद और मटर। अगर उसको कहीं भी अमरूद का बगीचा दिखाई दे या फिर मटर के खेत दिखाई दे तो वो उस पर इतनी ज़ोर से हमला करती है कि बस क्या बताएँ। जैसे हमको भी अगर कोई चीज़ पसंद होती है और वो घर में आ जाए, एकदम हम भी भागते हैं ना उस उसकी तरफ कि कहीं कोई हमसे पहले ना खा ले और हमसे ज़्यादा ना खा ले। ठीक बुलबुल उसी तरह अमरूद के बगीचे और मटर के खेत की तरफ ज़ोर से भागती है। वह अपने घोंसला सूखी हुई घास और छोटे पौधों की पतली जड़ों से बुनती है। घोंसले अंदर से एक सुंदर कटोरे जैसे दिखते हैं। यहाँ पे उसके घोंसले के बारे में आपको बताया गया है कि वो अपना घोंसला किस तरीके से बनाती है। बुलबुल एक बार में दो या तीन अंडे देती है। उसके अंडे हल्के गुलाबी रंग के होते हैं। तुम्हें ध्यान से देखो तो उन पर कुछ लाल, कुछ भूरे और कुछ बैंगनी बिंदियाँ भी आपको दिखाई देंगी। और बच्चों यहाँ पे आपको बताया कि वो जाहिर सी बात है घोंसला बना रही हो तो उसमें अंडे भी देगी। तो एक बारी में जो बुलबुल है दो से तीन अंडे देती है और उन अंडों का रंग जो होता है किस कलर का होता है? हल्के से गुलाबी रंग का होता है, ठीक है। और उस पर आपको कुछ बिंदियाँ भी देखने को मिलती हैं, जैसे किसी में आपको लाल देखने को मिलेंगी, किसी में आपको भूरी देखने को मिलेंगी, किसी में आपको बैंगनी देखने को मिलेंगी, ठीक है। अच्छा बच्चों, इस पार्ट में हमने काफ़ी सारे रंगों के नाम पढ़े, ठीक है। मैंने आपको यहाँ हिंदी में बताया है, आप कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि लाल रंग को इंग्लिश में क्या कहते हैं, काले को इंग्लिश में क्या कहते हैं। जितने भी रंग हमने इस चैप्टर में पढ़े हैं आप मुझे उन रंगों के नाम इंग्लिश में बताएंगे। चलिए अब हम शुरू करते हैं प्रश्न अभ्यास। प्रश्न एक, इनमें से बुलबुल कौन है? उसके चित्र पर गोला लगाइए। देखिए मैंने आपको पहले से ही यहाँ पर आपको गोला बना बना रखा है कि ये वाली जो है आपकी बुलबुल है, ठीक है। तुमने बुलबुल को कैसे पहचाना? अब देखो पाठ में तो हमको बता ही रखा था बच्चों की कैसे पहचानना है, है ना। तो आपको उत्तर लिखना है, मैंने बुलबुल को इसीलिए पहचाना क्योंकि उसकी पूंछ के नीचे वाली जगह लाल है। क्या है? उसकी पूंछ के नीचे वाली जगह क्या है? लाल है। प्रश्न तीन, सिपाही बुलबुल के सिर पर काले रंग की कंगली होती है। ऐसे कुछ और पक्षी के नाम सोचो जिसके सर पर कंगली होती है। बताओ उनकी कंगली का रंग क्या होता है। जैसे कि बच्चों अगर हम देखें तो हमने मुर्गा भी देखा है, उसके वो सर के ऊपर ताज होता है लाल कलर का, मोर भी होता है जिसके सर पर नीले रंग का ताज होता है, है ना। तो यहाँ पे मैंने दो नाम लिख दिए हैं, अगर आपको और कोई भी नाम सोचते हैं तो आप वो भी लिख सकते हैं और मुझे कमेंट बॉक्स में बता भी सकते हैं।
कंगली वाली बुलबुल को सिपाही बुलबुल क्यों कहते हैं? उत्तर, कंगली वाली बुलबुल को सिपाही बुलबुल इसीलिए कहते हैं क्योंकि सिपाहियों की तरह उसके सर पर भी एक कंगली यानी कि टोपी लगी होती है। प्रश्न पाँच, पाठ में बुलबुल के बारे में बहुत सी बातें की गई हैं, उनमें से कोई तीन बातें लिखिए बच्चों। तो मैंने तो यहाँ पर ये तीन बातें लिख दी हैं, आपको और भी लिखनी हो तो आप और भी लिख सकते हैं। तो चलिए एक बार पढ़ लेते हैं। बुलबुल के पूंछ के नीचे वाली जगह लाल होती है, बुलबुल के पूंछ के सिरे का रंग सफ़ेद होता है और बुलबुल ऊँची आवाज़ में बोलती है। बुलबुल और तुम। प्रश्न छः, बुलबुल अपना घर घास और जड़ों से बनाती है, तुम्हारा घर किन चीज़ों से बना है पता करो। अब जाहिर सी बात है हम लोग घर किन चीज़ों से बना है? सीमेंट, बालू, लकड़ियाँ, इन्हीं चीज़ों से बना है। बच्चे घर भी दो तरीके के होते हैं, हमने ईवीएस में पढ़ा होगा, एक होता है पक्का हाउस और एक होता है कच्चा हाउस। पक्का हाउस ज़्यादातर आपको शहरों में देखने को मिलता है और कच्चा हाउस आपको विलेजेस में देखने को मिलता है। प्रश्न सात, बुलबुल क्या खाना पसंद करती है और तुम्हें क्या क्या पसंद है? बुलबुल कीड़े मकोड़े, फल, सब्जी आदि खाना पसंद करती है और मुझे रोटी, दाल, चावल, दही, पनीर, फल आदि पसंद है। प्रश्न आठ, बुलबुल ऊँची आवाज़ में बोलती है, तुम में से कौन ऊँची आवाज़ में बोलता है और कब कब? जैसे पिताजी, है ना, जब हम कोई गलती करते तो पापा जी एकदम बोलते हैं ना जोर से आपका नाम लेके। छोटी बहन जब उसकी कोई सामान खो जाए, उसकी गुड़िया खो जाए। बड़े भैया जब मैं पढ़ाई के टाइम पे कहाँ चले जाऊँ, खेलने चले जाऊँ, है ना। और दाद दादी जी जब पूजा कर रही होती हैं और अगर हम कोई शोर कर दे तो एकदम से दादी जी बहुत ज़्यादा क्या हो जाती हैं, गुस्सा हो जाती हैं। हमें पहचानो। आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको सेंटेंसेस दिए हुए हैं, वाक्य दिए हुए हैं और आपको पहचानना है कि किसके बारे में बात हो रही है। मैं काली हूँ, मीठा गाना गाती हूँ। तो अब बताइए बच्चों, मीठा गाना कौन गाता है? कोयल। मैं हरा हूँ, लाल मेरी चोंच है, हरी मिर्च खाता हूँ। कौन खाता है? तोता। सूप जैसे कान हैं, मोटे मोटे पाँव हैं, लंबे लंबे दांत हैं। तो बताओ लंबे लंबे दांत और मोटे मोटे पाँव किसके होते हैं? हाथी। सिर पर ताज है, तुम पर पैसा है, बादल देखकर नाचता है। तो बताइए बादल देखकर कौन नाच रहा है? तो फट बहुत आसान है, मोर।
घरों में आता हूँ, बनी चीज़ें कुतर जाता हूँ। बहुत परेशान करते हैं। कौन? चूहे, है ना? बुलबुल या किसी और पक्षी पर कविता लिखो। तुम अपनी सहेलियों या दोस्तों के साथ मिलकर भी कविता लिख सकते हो। तो उत्तर, कोयल रानी बड़ी सयानी मीठे गीत सुनाती है, तन की काली मन की उजली सबके मन को भाती है। ठीक है। प्रश्न दस, बुलबुल, तोता, चिड़िया, कबूतर पक्षी कहलाते हैं। नीचे लिखी चीजें क्या कहलाती हैं? जैसे गोभी, आलू, भिंडी क्या कहलाती है बच्चों? सब्जी। संतरा, केला, सेब क्या कहलाते हैं? फल। हाथी, गाय, कुत्ता जानवर। मुर्गा सॉरी मूंग, चना और अरहर दाल। ठीक है, तो आपको जैसे बताने हैं कि कौन क्या कहलाता है, और इसी के साथ हमारा जो पार्ट है वो बच्चों होता है पूरा खत्म। आज की वीडियो में यहीं तक, जल्द ही मिलते हैं आपके दूसरे चैप्टर के साथ। तब तक के लिए टेक केयर और अच्छे से पढ़ाई करें। और इस वीडियो में आपको कोई भी डाउट रहा है आप मेरे से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए बाय बाय।